Welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में जानेंगे आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपनी विंडो से कैसे लिंक करेंगे, इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपने अपनी विंडो की सर्च बार में जाना है एंड वहाँ पे आपने सर्च कर लेना है योर फ़ोन। तो आप देखेंगे यहाँ पे your phone app आ जाएगा, इसको आपने ओपन कर लेना है। उसके बाद your Android phone from your PC, आपने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले आपको इसमें साइन अप करना होगा, Microsoft account बनाना है। उसके लिए मैंने अलग सा वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके पहले Microsoft account बना लेना। उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है एंड इसको आप सर्च भी कर सकते हैं, जो यहाँ पे आपको दिख रहा है W W dot dot A K A dot M S slash your P C, और नहीं तो आपने इसको चेक कर लेना है। I have the your phone companion, आपको your phone companion app को इंस्टॉल करना है। उसके बाद pair with the Q R code पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे क्यू आर कोड आ जाएगा। उसके बाद अपने फ़ोन पे जाना है। अगर आपके फ़ोन में फीचर है लिंक टू विंडो, तो यहाँ से आप लिंक कर सकते हैं इसमें क्लिक करने के बाद। उसके बाद आपको एक क्यू आर कोड स्कैन करना होगा। अगर आपके फ़ोन में फीचर नहीं है तो आपने प्ले स्टोर में जाके your phone companion link to window इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपने इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे link to your PC, your phone and PC, इस पर आपको क्लिक करना है and you Q R code scan करना है, कंटिन्यू आपने करना है। उसके बाद जो आपको सामने क्यू आर कोड दिख रहा है, इस क्यू आर कोड को आपने इस तरह से यहाँ से स्कैन कर लेना है। यहाँ पे देखेंगे पेयरिंग विद पीसी हो रहा है अभी। उसके बाद चेक योर कंप्यूटर आपने यहाँ से डन कर लेना है, इसको अलाउ कर लेना है फिर से। Your phone and PC are linked and वहाँ से भी आपने इसको कंटिन्यू कर लेना है, गेट स्टार्टेड। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे जो आपका फ़ोन है वो आपके विंडो से लिंक हो चुका है। ऊपर आपको आपके मोबाइल का नाम, बैटरी एंड आप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं या मोबाइल नेटवर्क, वो सब दिखाएगा, कनेक्टेड है, ओके, ये सब कुछ दिखाएगा। और कॉल्स में अगर आप जाएंगे तो कॉल्स आपको दिखाएगा, आपके फ़ोन के मैसेजेस आप यहाँ से देख सकते हैं, आप विंडो से कॉल भी कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, नोटिफिकेशंस देख सकते हैं। ऐप्स में क्लिक करेंगे तो आप ऐप्स जो आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं वो सब आपकी विंडो में ओपन हो जाएंगे। एंड अगर आप यहाँ पे कुछ ओपन करते हैं, माना मैंने यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कर लिया विंडो में, वो आपको यहाँ पे दिखाएगा एंड यहाँ पे आपको अपने मोबाइल का ही पासवर्ड डालना पड़ेगा, ओके। एंड अगर आप मोबाइल पे कुछ करते हैं, जैसे मेरा मोबाइल लिंक है, आप देखेंगे विंडो में भी वही चीज़ जाएगी। यहाँ से जो मैं कर रहा हूँ आप देख रहे देख पा रहे होंगे विंडो में भी वही हो रहा है। तो यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं, मोबाइल से विंडो को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड विंडो से भी आप, अगर आप विंडो में कुछ करते हैं अगर आप विंडो में फाइल्स को ओपन कर लेते हैं, ओके, तो यहाँ आप देखेंगे मोबाइल में भी फाइल्स आपकी ओपन हो जाएगी। इसी तरह से आप अगर आप मैप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपके फ़ोन में भी मैप ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपने विंडो से लिंक कर सकते हैं your phone companion app से। अगर आप इस ऐप का यूज़ नहीं करना चाहते तो आप पहले अपने मोबाइल फ़ोन में देख ले, पहले से आपके पास ये फीचर है अगर लिंक टू विंडो का, तो यहाँ से भी आप डायरेक्ट लिंक कर सकते हैं। बट उससे पहले आपको Microsoft account बनाना पड़ेगा, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में कोई मटेरियल है, जैसे आपकी फाइल है, फोटोज़, वीडियोज़, उनको भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप अपने पूरे फ़ोन को अपनी विंडो में इसी तरह कंट्रोल कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें। And thanks for watching, see you in next video.